चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें लेटेस्ट वीडियोस के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Katoch Tubes Hindi चैनल में। मेरा नाम है विशा और आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करूंगी IHM Shimla college के बारे में। बट इन केस अगर आपने बाकी के IHMs की इंफॉर्मेशन को मिस किया है तो आप ऊपर दिए हुए लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं हमारी इस वीडियो को। इस वीडियो में हम कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करेंगे, जैसे कि IHM Shimla एक कैसा कॉलेज है, कौन-कौन से courses ऑफर करता है, उस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कितनी फ़ीस पे करनी पड़ेगी और भी बहुत सारी बातें जैसे कि प्लेसमेंट और other facilities provided by IHM Shimla, ये सब हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे IHM Shimla की बेसिक इन्फॉर्मेशन से। जैसे कि आप सब नाम से जान ही गए होंगे कि institute of hotel management Shimla, जो कि हिमाचल प्रदेश में है, ये ministry of tourism government of India से एफिलिएटेड है। ये टॉप IHM colleges में आता है, यानी कि इंडिया में जितने भी IHMs हैं उनमें से एक सबसे बेस्ट IHM जो है वो शिमला को भी माना जाता है। तो वो सभी स्टूडेंट्स जो hotel management courses में एडमिशन लेना चाहते हैं, जैसे कि अगर आप यूजी कोर्स यानी कि डिग्री कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं या फिर आप डिप्लोमा कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो आप IHM Shimla को प्रेफर कर सकते हैं। उसके अलावा जो एक अलग तरह का कोर्स होटल इंडस्ट्री के रिलेटेड जो IHM Shimla ऑफर करता है वो है हुनर से रोज़गार। इसके बारे में भी बात जो है हम इस वीडियो में करेंगे। तो अब मैं आप सबके साथ एक स्क्रीन शेयर करूंगी जिसमें मैं आप सभी को बताऊंगी कि IHM Shimla कौन-कौन से कोर्स ऑफर करता है, उसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है और उनका फ़ीस स्ट्रक्चर क्या है। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। तो सबसे पहला कोर्स जो IHM Shimla ऑफर करता है वो है बीएससी यानी कि degree course in hotel management, जिसे हम BSc in hospitality and hotel administration भी कहते हैं। इसकी ड्यूरेशन जो होती है वो थ्री इयर्स होती है और इसमें एडमिशन लेने के लिए आपको N C H M C T exam जो है वो क्लियर करना पड़ेगा। अगर आपने N C H M C T exam की इंफॉर्मेशन को मिस किया है तो आप ऊपर दिए हुए लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। और इसका जो है फ़ीस स्ट्रक्चर वो है थ्री पॉइंट टू टू लैक्स। ये जो है ये मैं ओवरऑल कोर्स की फ़ी बता रही हूँ, यानी कि डिग्री कोर्स जो है बीएससी वो आपका तीन साल का होगा, तो आपकी तीन साल की जो टोटल फीस है वो three point two two lakh rupees होगी। उसके अलावा जो और कोर्सेज डिप्लोमा में जो IHM Shimla आपको ऑफर करता है वो है diploma in food production, diploma in F and B service. इन दोनों का ही जो है कोर्स का ड्यूरेशन जो है वो वन एंड हाफ ईयर का होगा और इसमें एडमिशन लेने के लिए स्टूडेंट्स को जो है वो ट्वेल्थ पास होना चाहिए with English as one of their subject, यानी कि आप किसी भी बोर्ड से ट्वेल्थ पास हो सकते हैं और किसी भी स्ट्रीम में हो सकते हैं। बस मैंडेटरी यही होगा कि आपने जो है इंग्लिश सब्जेक्ट में प्लस टू अपनी की होनी चाहिए। और इस कोर्स का यानी कि इन डिप्लोमा कोर्सेज का जो एवरेज फ़ीस होगा वो अराउंड आपको आएगा थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़। उसके बाद अब हम बात करेंगे हुनर से रोज़गार कोर्सेज़ के बारे में। तो IHM Shimla जो है वो आपको पांच तरह के हुनर से रोज़गार कोर्सेज ऑफ़र करता है, जिसमें से सबसे पहला है हुनर से रोज़गार multi cuisine cook course, housekeeping utility course, food production course, F and B service steward course और एक सिंपल है आपका F and B service course. तो इन सभी हुनर से रोज़गार कोर्सेज में एडमिशन लेने के लिए आपका मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ये होगा कि स्टूडेंट जो है वो मिनिमम एट्थ पास होना चाहिए और उसकी एज 18 से 25 के बीच में होनी चाहिए। और जो टाइम ड्यूरेशन होगा इन कोर्सेज़ का वो डिपेंडिंग अपॉन कि आप कौन से कोर्स में एडमिशन ले रहे हो, 720 आवर्स भी हो सकता है, 540 आवर्स भी हो सकता है। इस तरह से आवरली बेसिस पे इनका जो है कोर्स ड्यूरेशन जो है वो फिक्स किया गया है। और इसमें एडमिशन जो है वो फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व के बेसिस पे होगी। इसका मतलब ये है कि फॉर एग्जांपल मान लीजिए हुनर से रोज़गार F and B service course में 20 सीटें ऑफ़र की जा रही हैं, तो जो सबसे पहले 20 स्टूडेंट्स होंगे जो उस कोर्स के लिए अप्लाई करेंगे या एडमिशन लेने के लिए IHM Shimla पहुंचेंगे, उन्हीं को हुनर से रोज़गार उस कोर्स में एडमिशन मिलेगा। यानी कि आपको जैसे ही इन हुनर से रोज़गार कोर्सेज का एडमिशन पोर्टल ओपन होगा या एडमिशन फैसिलिटी ओपन होगी, आपको जल्द से जल्द कॉलेज में जाके अप्लाई करना पड़ेगा, तभी आपको उसमें एडमिशन मिलेगा। जो पहले आएगा उसे पहले एडमिशन दे दिया जाएगा। और इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें ज़ीरो फीस है, यानी कि आपको कोई भी फ़ीस पे नहीं करनी है। ये तो था कोर्सेज़ के बारे में कि IHM Shimla कौन-कौन से कोर्सेज़ हमें ऑफ़र करता है। उसके बाद जो हम नेक्स्ट पॉइंट डिस्कस करेंगे वो ये होगा कि IHM Shimla का placements कैसा है। तो IHM Shimla जो है टॉप के होटल्स में जैसे ताज, आईटीसी, ओबरॉय, हयात, यहाँ तक कि मैकडॉनल्ड्स और भी बहुत सारे फूड चेन्स में भी अपने स्टूडेंट्स की प्लेसमेंट कराता है। तो वो सभी स्टूडेंट्स जो अच्छे से सीख रहे हैं, जिन्होंने अच्छे स्किल्स लर्न किए हैं या जिनको अपने डिपार्टमेंट की पूरी नॉलेज है, अपने फील्ड की पूरी नॉलेज है, वो सभी स्टूडेंट्स अच्छे से अच्छी प्लेसमेंट इस कॉलेज से पढ़ने के बाद ले सकते हैं। तो ये सब तो थी IHM Shimla के बारे में जानकारी। इन केस अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं या क्वेरीज हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। तब तक के लिए please remember to subscribe to my channel and do like and share my videos. Thank you.